जय हिंद। इस वीडियो में लोग Prakash steel लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करेंगे। काफ़ी दिनों से कंपनी का share प्राइस नीचे की तरफ जा रहा था, लेकिन आज से अब इसके share प्राइस में तेजी देखने को मिल रही है। कंपनी का share price up trend graph में है। उम्मीद है कुछ दिनों तक कंपनी का share प्राइस ऊपर की तरफ ही जाएगा। ऐसे में जिन लोगों को नुकसान हो रहा था उनके नुकसान की भरपाई हो सकेगी। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि कंपनी का तो बिजनेस मॉडल ठीक ही है, लेकिन फंडामेंटल कैसा है उसी का चेकअप इस वीडियो में करेंगे और साथ में नए लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी की तलाश भी करेंगे कि क्या नए लोग इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं या नहीं, और साथ में जो लोग पहले से करके बैठे हैं उन्हें कब तक इसमें रुकना सही होगा। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखेंगे जो Prakash steelage limited कंपनी है ये काम क्या करती है। तो देखिए, स्टेनलेस steel बनाती है, साथ में पाइप और ट्यूब का कारोबार करती है। आपके घर में जरूर पाइप या लोहे का पाइप हो या प्लास्टिक पाइप लगा होगा, आपने देखा होगा, वही सब ये कंपनी बनाती है। अब समझिए, मार्केट कैप है कंपनी का 105 करोड़ रुपए। 105 करोड़ उम्मीद करता हूँ आपको दिख पा रहा होगा, थोड़ा सा यहाँ स्याही कम हो गया है, लेकिन कंपनी का मार्केट कैप आप समझ जाइए 105 करोड़ का है। share प्राइस देखेंगे पाँच रुपये नब्बे पैसा का है आज के दिन का share प्राइस है। और देखिए अप ट्रेंड ग्राफ में, अर्थात ऊपर की तरफ जा रहा है। हाई लगा चुका है नौ रुपये पचहत्तर पैसा का। यहाँ तक हाई लगाने के बाद share प्राइस डाउन होना शुरू हुआ था, उसके बाद से कभी अपने हाई को अभी तक ब्रेक नहीं कर पाया है। उम्मीद है जो अब उठना शुरू हुआ है और मार्केट धीरे धीरे रिकवर हो रहा है, तो ऐसे में अपने हाई को ब्रेक कर दे, एक नया हाई बनाए। समझिए रिटर्न देखिए, एक दिन में सिर्फ आज की बात करें तो इसने पॉइंट वन फाइव परसेंट का रिटर्न दिया है। हालांकि एक सप्ताह और एक माह का रिटर्न अब भी निगेटिव में है। एक माह में देखिए करीब करीब साढ़े तेईस परसेंट यह share टूट चुका है, लेकिन जैसे जैसे share का प्राइस ऊपर की तरफ बढ़ते जाएगा, यह जो निगेटिव में है धीरे धीरे पॉजिटिव में तब्दील होता जाएगा। इसलिए जो इसका रेजिस्टेंस लेवल है साढ़े छः रुपया है, अर्थात अगर यह जो share प्राइस है साढ़े छः रुपये के ऊपर चला जाता है तब माना जाए कि अब असली तेजी आना शुरू हुआ है। और अगर आप नए हैं, इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बेशक कीजिएगा, लेकिन share प्राइस साढ़े छः रुपये के ऊपर चले जाने दीजिए तब। अब देखिए, अब आप कहेंगे कि अभी share प्राइस कम है तो अभी क्यों नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अभी इसमें स्थिरता नहीं बनी हुई है, अभी भी नीचे भी जा सकता है, अभी कोई ठीक नहीं है। लेकिन जब यह अपने रेजिस्टेंस लेवल को पार कर जाएगा तो इसमें स्टेबिलिटी आ जाएगी, समझ रहे हैं। अब समझिए, सपोर्ट लेवल है पाँच रुपये सत्तर पैसा। उम्मीद है कि नीचे की तरफ लुढ़क भी सकता है, तो नीचे की तरफ अगर आएगा तो पाँच रुपये सत्तर पैसा के नीचे आ सकता है या नहीं भी आ सकता है, क्योंकि आर एस आई देखिए अभी अप ट्रेंड ग्राफ में आर एस आई चालीस के ऊपर चला गया है, तो ज़्यादा संभावना है कि share प्राइस अब ऊपर की तरफ ही जाएगा, नीचे नहीं आएगा। कब तक नहीं आएगा? जब तक आर एस आई अब अस्सी नब्बे के पार नहीं चला जाता है तब तक। और समझिए, अब क्वार्टरली रिजल्ट की बात करते हैं, क्योंकि इसी से पता लगता है कंपनी में असल में वर्तमान में हो क्या रहा है। तो समझेंगे, क्वार्टर टू में कंपनी का रेवेन्यू था नौ करोड़ ग्यारह लाख का, जो बढ़कर क्वार्टर थ्री में इक्यावन करोड़ उनासी लाख का हो गया। मतलब जबरदस्त रेवेन्यू गेन हुआ है इस क्वार्टर क्वार्टर थ्री में। प्रॉफिट की बात करें तो देखिए, क्वार्टर टू में कंपनी को प्रॉफिट नहीं हुआ था, लॉस हुआ था, संतानवे लाख का लॉस हुआ था क्वार्टर टू में। और उस लॉस को रिकवर करते हुए कंपनी 40 लाख के प्रॉफिट पर आई है क्वार्टर थ्री में। मतलब अगर हम इसको जोड़ लें तो करीब करीब एक सौ चालीस करोड़, एक सौ चालीस लाख कह सकते हैं इसको।
मतलब संतानवे लाख उधर भी अपना जो लॉस था उसको रिकवर किया और 40 लाख का इधर भी अपना प्रॉफिट कमाया। अर्निंग पर share की बात करें तो देखेंगे यह भी निगेटिव में था, माइनस जीरो पॉइंट जीरो सिक्स था, जो पॉजिटिव में हो गया दो रुपया उनतीस पैसा हो गया है। एक तो मतलब अर्निंग पर share ज़्यादातर पेनी स्टॉक का पैसा में होता है, लेकिन इसका रुपया में आ गया है दो रुपया उनतीस पैसा। बहुत अच्छी बात है, खुशी हुई मुझको देख करके इसका जो क्वार्टरली रिजल्ट आया काफ़ी अच्छा आया है। और समझिए कंपनी के पास रिजर्व है, रिजर्व अभी देखिए नहीं है, कैश नहीं है, निगेटिव है, माइनस दो सौ पैंतीस करोड़ का कंपनी का रिजर्व निगेटिव में है। कर्जे की बात करें, कर्जा है कंपनी के ऊपर, अच्छी खासी कर्जा है, एक सौ इकहत्तर करोड़ का कर्जा है, जबकि कंपनी का मार्केट कैप देखेंगे तो सिर्फ एक सौ पाँच करोड़ का है। मतलब मार्केट कैप जितना है उससे अधिक कंपनी के ऊपर कर्जा है। लेकिन अच्छी बात यह है कि कर्जा धीरे धीरे कम हो रहा है। असेट्स देखेंगे तो कंपनी के पास असेट्स है अट्ठाईस करोड़ पंचानवे लाख का, और यह भी साल दर साल कम होते जा रहा है। एक तो असेट्स ज़्यादा नहीं है, हालांकि मार्केट के भी लिहाज से ठीक है, लेकिन फिर भी इसको कम से कम बढ़ना चाहिए, साल दर साल यह बढ़ते रहना चाहिए, लेकिन कम हो रहा है। और लायबिलिटीज़ की बात करें तो देखेंगे लायबिलिटीज़ दो सौ सैंतालीस करोड़ का है। अच्छी बात यह है कि यह कम हो रहा है। प्रमोटर्स की हिस्सेदारी भर के है, लगभग साढ़े उनतालीस परसेंट की इसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है। और अच्छी बात यह है कि इसमें फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर वालों की भी हिस्सेदारी है, दो पॉइंट वन आठ प्रतिशत की हिस्सेदारी है। और गवर्नमेंट की भी इसमें हिस्सेदारी, हालांकि इसमें गवर्नमेंट की हिस्सेदारी बहुत कम है, सिर्फ देखिए zero point zero seven percent है, फिर भी है, यह काफ़ी बड़ी बात है। और पब्लिक के पास अंठावन पॉइंट तीन तीन प्रतिशत की हिस्सेदारी है। और डिविडेंड देखिए, कंपनी डिविडेंड भी देती थी दो हज़ार पंद्रह के पहले तक, दो हज़ार पंद्रह तक कंपनी डिविडेंड दी है, उसके बाद से डिविडेंड नहीं दे रही है। इक्कीस सितंबर 2015 को कंपनी ने लास्ट बार डिविडेंड दिया था 50 पैसा। उम्मीद है कि अब जो क्वार्टरली रिजल्ट बेहतर आ रहे हैं, धीरे धीरे अगर ऐसे ही आते रहे तो आने वाले समय में जब कंपनी अपने डेप्ट को रिड्यूस कर लेगी, एसेट्स बढ़ने लगेंगे, रिजर्व कंपनी के पास कुछ कैश हो जाएंगे। कंपनी डिविडेंड कब देती है? जब कंपनी के पास कैश होते हैं, पैसे होते हैं, तब डिविडेंड देती है। पहले डिविडेंड देती थी तो आने वाले समय में भी डिविडेंड देगी। और बाकी अगर फ्यूचर ग्रोथ की बात करें तो देखिए, यह जिस सेक्टर की कंपनी है ना, उसमें फ्यूचर ग्रोथ है। भारत में पाइप, steel ये सब हमेशा बिकेंगे, हमेशा इसका हर लोग को इसकी ज़रूरत है, तो इसके बिजनेस मॉडल पर कोई दिक्कत नहीं, बिजनेस मॉडल ठीक है। बाकी आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए नहीं करना चाहिए, बेशक करना चाहिए, आप बेशक कर सकते हैं। थोड़े से फंडामेंटल ठीक नहीं तो पेनी स्टॉक है, पेनी स्टॉक का फंडामेंटल हंड्रेड परसेंट ठीक नहीं होता है। एक चीज़ कम रहेगा तो एक चीज़ ज़्यादा रहेगा। तो प्रमोटर्स हैं तो फंडामेंटल उतना ठीक नहीं, जिसमें फंडामेंटल ठीक रहेगा उसमें प्रमोटर्स थोड़े कम रहेंगे। ओवरऑल बात करें तो आप बेशक इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन पेनी स्टॉक है तो उतना ही रुपये लगेगा जितना लॉस हो जाता है आपको नुकसान नहीं हो। और अगर आपके पास इस कंपनी के share हैं तो बेशक ठहरिए, आने वाले समय में कंपनी आपको मालामाल करेगी, जरूर करेगी, आप भरोसा रखिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।